पाँच राज्यों में चुनावी बिगुल बजा। सात नवंबर से वोटिंग, तीन दिसंबर को रिजल्ट। छत्तीसगढ़ में कुल नब्बे सीटों पर चुनाव होगा। छियालीस पर बहुमत मिलेगा। वोटिंग सात और सत्रह नवंबर को है। वोटर है दो करोड़ के लगभग। 2018 की दलीय स्थिति। 2018 में वोट प्रतिशत कांग्रेस को 43 मिला था, अड़तीस, अड़सठ सीटें मिली थी। बीजेपी को 33 प्रतिशत वोट मिले थे, जिसमें 15 सीटें मिली थी। चौंतीस सीटों का बीजेपी को नुकसान हुआ था। चौंतीस सीटों का बीजेपी को नुकसान हुआ था, जबकि कांग्रेस को उनतीस सीटों का फायदा हुआ था। जनता कांग्रेस छत्तीसगढ़ को साढ़े सात प्रतिशत वोट मिले थे, पाँच सीटें मिली थी। बसपा को चार प्रतिशत वोट मिले थे, जिसमें दो सीटें मिली थी। विधानसभा का कार्यकाल तीन जनवरी 2024 को समाप्त होगा। 2018 में कांग्रेस ने सरकार बनाई थी और भूपेश बघेल सीएम बने। मिजोरम। मिजोरम में कुल 40 सीटें हैं दोस्तों, 21 सीटों पर बहुमत मिलेगा। वोटिंग सात नवंबर को होगी। वोटर हैं साढ़े आठ लाख। है किस पार्टी को कितने वोट मिले थे 2018 में? मिजो नेशनल फ्रंट को साढ़े सैंतीस प्रतिशत वोट मिले थे, छब्बीस सीटें मिली थी, इक्कीस सीटों का फायदा मिला था। कांग्रेस को तीस प्रतिशत वोट मिले थे और पाँच सीटें मिली थी, उनतीस सीटों का नुकसान हुआ था। जोरम पीपुल्स मूवमेंट को तेईस प्रतिशत वोट मिले थे, जिसमें आठ सीटें मिली थी और पाँच सीटों का फायदा हुआ था। बीजेपी को आठ प्रतिशत वोट मिले थे, एक सीट मिली थी और एक सीट का ही फायदा हुआ था। मिजोरम विधानसभा का कार्यकाल सत्रह सितंबर, सत्रह दिसंबर 2023 को समाप्त हो रहा है। 2018 के नवंबर में हुए विधानसभा चुनाव में मिजो नेशनल फ्रंट ने सरकार बनाई, जिसमें जोरमथांगा मुख्यमंत्री बने। मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश में 230 सीटें हैं और 116 सीटों पर बहुमत मिलेगा। वोटिंग 17 नवंबर को है। वोटर है साढ़े पाँच करोड़। 2018 की सीटों का परिणाम इस प्रकार था। कांग्रेस को इकतालीस प्रतिशत के लगभग वोट मिले थे, 114 सीटें मिली थी, छप्पन सीटों का फायदा हुआ था। बीजेपी को इकतालीस प्रतिशत वोट मिले थे, 109 सीटें मिली थी, छप्पन सीटों का नुकसान हुआ था।
बसपा को पाँच प्रतिशत वोट मिले थे, दो सीटें मिली थी और दो सीटों का नुकसान हुआ था। मध्य प्रदेश विधानसभा 6 जनवरी 2024 को ख़त्म हो रही है। 2018 के चुनाव में कमलनाथ के नेतृत्व में कांग्रेस की सरकार बनी। मार्च 2022 में सिंधिया गुट के तहत बीजेपी सत्ता में आ गई। 2022 में सिंधिया गुट के बल पर बीजेपी सत्ता में आ गई थी और शिवराज सिंह चौहान मुख्यमंत्री बन गए थे। एमपी में दिवाली के पाँच दिन बाद मतदान है। मध्य प्रदेश में दिवाली के पाँच दिन बाद मतदान होगा। प्रदेश की सभी 230 सीटों पर एक ही फेज में 17 नवंबर को वोटिंग की हो जाएगी। राजस्थान में 200 सीटों पर चुनाव होगा दोस्तों, 101 सीटों पर बहुमत होगा। 23 नवंबर को वोटिंग होगी। साढ़े सवा पाँच करोड़ वोटर होंगे। 2018 के परिणाम इस प्रकार थे। कांग्रेस को लगभग 40 प्रतिशत वोट मिले थे और 100 सीटें मिली थी और उनासी सीटों का फायदा हुआ था। बीजेपी को 38 प्रतिशत वोट मिले थे, तिहत्तर सीटें मिली थी, नब्बे सीटों का नुकसान हुआ था। निर्दलीय को साढ़े नौ प्रतिशत वोट मिले थे, तेरह सीटें मिली थी, छः सीटों का फायदा था। बसपा को चार प्रतिशत वोट मिले थे, छः सीटें मिली थी और तीन सीटों का फायदा हुआ था। राजस्थान विधानसभा का कार्यकाल 14 जनवरी 2024 को समाप्त हो रहा है। 2018 के दिसंबर में हुए विधानसभा चुनाव में कांग्रेस ने सरकार बनाई थी, जिसमें अशोक गहलोत मुख्यमंत्री बने थे। तेलंगाना में कुल 119 सीटों पर मतदान होगा, जिसमें 60 सीटों पर बहुमत मिलेगा। वोटिंग 30 नवंबर को होगी दोस्तों। वोटर हैं तीन करोड़ सत्रह हजार, तीन करोड़ सत्रह लाख वोटर हैं। 2018 के परिणाम इस प्रकार से हैं। टीआरएस छियालीस प्रतिशत वोट के साथ अट्ठासी सीटें प्राप्त हुई थी, 25 सीटों का फायदा हुआ था। कांग्रेस को 28 प्रतिशत वोट मिले थे, 19 सीटें मिली थी, दो सीटों का नुकसान हुआ था। तेलंगाना विधानसभा का कार्यकाल 16 जनवरी 2024 को ख़त्म हो रहा है। 2018 के दिसंबर में हुए चुनाव में तेलंगाना राष्ट्र समिति ने सरकार बनाई थी और के चंद्रशेखर राय दूसरी बार मुख्यमंत्री बने थे। के चंद्रशेखर राय दूसरी बार मुख्यमंत्री बने थे। पाँच राज्यों की छह सौ उनासी विधानसभा सीटों के लिए एक पॉइंट सात सात लाख पोलिंग स्टेशन बनाए गए हैं। सत्रह हज़ार सात सौ चौंतीस मॉडल बूथ बनाए गए हैं। छः सौ इक्कीस पोलिंग बूथों को दिव्यांग कर्मचारी मैनेज करेंगे। आठ हज़ार एक सौ बानवे पोलिंग बूथों पर महिलाएँ कमान संभालेंगी। एक लाख पोलिंग बूथों पर वेब कास्टिंग होगी। आदिवासियों के स्पेशल बूथ होंगे। दो किलोमीटर के अंदर पोलिंग बूथ होंगे। 2018 में राजस्थान में 7 दिसंबर, मध्य प्रदेश में 28 नवंबर, तेलंगाना में 7 दिसंबर, मिजोरम में 18 नवंबर को एक फ़ेज़ में वोटिंग हुई थी। वहीं छत्तीसगढ़ में दो फ़ेज़ में 12 और 20 नवंबर को वोटिंग हुई थी। रिज़ल्ट 11 दिसंबर को अनाउंस किया गया था।